चार सीट लाने वाला कहता है हम सरकार बनाएंगे, तो तीस सीट लाने वाला झाल बजाएगा क्या? बाप के नाम पर राजनीति कर रहे हैं, अपनी नाम पर तो एक सीट ना जीत करके आए वो। एक बहन सिंगापुर से आती है और चुनाव लड़ जाती है, वहाँ के कार्यकर्ताओं का गला घोट कर चुनाव लड़ती है। किसी का पुत्र होने के नाते अगर वो राजनीति में आज खड़ा है तो वो परिवारवाद कर रहा है, ऐसा ऐसा नहीं है। वो मेहनत करके राजनीति में चुनाव लड़ना चाहता है। आप सिंगापुर से सीधा आकर किसी का गला घोट कर चुनाव लड़ना चाहती हैं, ये परिवारवाद। जिनकी चर्चा आप कर रहे हैं, भाजपा से विधानसभा का चुनाव लड़े थे, पिताजी की इच्छा के खिलाफ चुनाव लड़े थे और बहुत कम वोटों से हारे थे। इनके पिता ने इनको हराया था जा कर के घूम करके वहाँ। मंत्री भी बने थे ना एक बार, कितना दिन रहे थे? अब सांसद बन गए तो कितना दिन रहेंगे वहाँ? ये बात तो आपको उनसे पूछना चाहिए। उनका टेम्परामेंट राजद वाला है ही नहीं। जिनके दिमाग में केवल राजनीति करना विषय हो, उनके लिए दल महत्वपूर्ण नहीं होता है। इस समय सुधाकर जी दलों के दलदल में फंस चुके हैं।
2024 का लोकसभा चुनाव समाप्त हो गया है और ऐसे में देखिए 25 विधानसभा की तैयारी शुरू कर दी गई है। एक तरफ तेजस्वी यादव कहते हैं कि 2019 में जब हम चुनाव लड़े तो जीरो सीट आया, 24 में लोकसभा का चुनाव लड़े तो चार सीट आया। अब 25 का चुनाव आने वाला है, 20 में हम बड़ी पार्टी बनकर के उभरे थे, 25 में हम सरकार बनाएंगे। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ बिहार सरकार के पूर्व मंत्री बीजेपी विधायक हैं जीवेश मिश्रा जी। कैसे देख रहे हैं? वो तो कह रहे हैं 25 में मुख्यमंत्री बनेंगे।
अब चार सीट लाने वाला कहता है पच्चीस में हम सरकार बनाएंगे, तो तीस सीट लाने वाले को क्या कहना चाहिए? आप ही मुझे बताइए। ये तो एक एक नियम है, मैथमेटिक्स है। वो तो पढ़े कम है ना, आठवीं पास नौवीं फेल है। नौवा में एक एक नियम पढ़ाया जाता है, वो पढ़वे नहीं किए तो उनको मालूम कैसे चलेगा? चार सीट लाने वाला कहता है हम सरकार बनाएंगे, तो तीस सीट लाने वाला झाल बजाएगा क्या? अरे ये हद है, कहाँ से ये लोग आए? बाप के नाम पर राजनीति कर रहे हैं, अपनी नाम पर तो एक सीट ना जीत करके आए वो। मैं बड़ी तलखी के साथ ये बात कहना चाहता हूँ, ये क्या बात करते हैं आप लोग? ये सब कोई सवाल होता है जो पूछा जाए?
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि 19 में जीरो आए थे, 20 में बड़ी पार्टी बनकर उभरे थे ना,
तो भाई उन्नीस में जब जीरो आया, बीस में बड़ी पार्टी बन गए और चौबीस में चार आया, तो पच्चीस में पच्चीस सीट पार नहीं करेंगे। ये बात आप लिख कर रख लीजिए, पच्चीस पार नहीं करेंगे, लिख कर रख लीजिए।
25 पार नहीं करेंगे।
और पच्चीस में मेरे से आप मिलिएगा इस सवाल को लेकर के। वो तो दावा कर रहे थे, चुनाव होने के बाद दावा कर रहे थे ना कि हम पच्चीस सीट जीतेंगे।
आप कह रहे जी
गिनती के एक दिन पहले आप ही लोगों के चैनल के थ्रू मुझे पता चला, उनका बयान आ रहा था कि मैं पच्चीस, हमारा आकलन हो गया है। चुनाव के पहले कह रहे थे हम चालीस सीट जीतेंगे, चुनाव के बाद कह रहे थे कि इंडी अलायंस पच्चीस सीट जीतेगी गिनती के एक दिन पहले, और गिनती के दिन वो चार पर आ गए। तो तेजस्वी यादव, मैंने कहा ना कि एक एक नियम नहीं पढ़े हैं, उनको मालूम नहीं है, इस नाते वो कुछ का कुछ बोलते हैं, उनको गंभीरता से आप लोगों को नहीं लेना चाहिए।
बिल्कुल, आप कह रहे हैं गंभीरता से नहीं लेना चाहिए, लेकिन राजद के नए सांसद बने हैं Sudhakar Singh, वो कह रहे हैं एनडीए सरकार तो बन गई है, ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है, जल्द ही गिर जाए।
वो कितना दिन राजद में रहेंगे ये सवाल आप उनसे पूछिए ना। मंत्री भी बने थे ना एक बार, कितना दिन रहे थे?
जी
अब सांसद बन गए तो कितना दिन रहेंगे वहाँ, ये बात तो आपको उनसे पूछना चाहिए। उनका टेम्परामेंट राजद वाला है ही नहीं, वो गलत लोगों के साथ गलत जगह पर चुनाव जीत कर आए हैं। मुझे नहीं लगता है कि वो बहुत दिन राजद में रह पाएंगे, ऐसा मुझे लगता है। तो इसलिए उनसे ये सवाल करिए कि मान्यवर महोदय, आप राजद में कितने दिन रहेंगे, ये पहले स्पष्ट करिए।
आप राजद में रहने की बात कर रहे हैं, लेकिन उनके भाई जदयू छोड़ करके राजद में चले गए हैं, जहां से वो विधानसभा चुनाव लड़े थे, अब जो है वो सीट छोड़ रहे हैं, कह रहे हैं भाई आ सकते हैं।
देखिए, ये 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 लोग मौका परस्त लोग हैं। ये भी तो भाजपा से चुनाव लड़े थे विधानसभा, आपको मालूम होगा।
बिल्कुल।
जिनकी चर्चा आप कर रहे हैं, भाजपा से विधानसभा का चुनाव लड़े थे, पिताजी की इच्छा के खिलाफ चुनाव लड़े थे और बहुत कम वोटों से हारे थे। इनके पिता ने इनको हराया था जा कर के घूम करके वहाँ। तो अब ये जो परिस्थितियाँ खड़ी है, जिनके दलों में, जिनके दिमाग में केवल राजनीति करना विषय हो, उनके लिए दल महत्वपूर्ण नहीं होता है। इस समय सुधाकर जी दलों के दलदल में फंस चुके हैं, अब उससे निकलने वाले वो नहीं हैं। तो इसलिए आप सुधाकर जी से ये सवाल करिए, मेरे अच्छे मित्र हैं, मैं ज़्यादा उन पर कुछ बोलना नहीं चाहता हूँ।
आखिरी सवाल लेंगे जीवेश जी, जिस तरीका से कैबिनेट विस्तार हुआ है, सभी को विभाग मिल गया है, उसको लेकर के कह रहे हैं सबसे ज़्यादा वंशवाद तो मोदी कैबिनेट में है विपक्ष के लोग।
किधर वंशवाद है मोदी कैबिनेट में? मुझे दो चार नाम लेकर बताइए ना, तो मैं स्पष्ट कर दूं वंशवाद किधर है। आज रामविलास पासवान जी नहीं हैं, उनके परिवार के लोग अगर राजनीति में हैं, अच्छा कर रहे हैं, तो स्वाभाविक तौर पर उनको एक नेतृत्व मिला है। किधर परिवारवाद तो है कि हम एक परिवार के लोगों को हम हट गए तो विधान परिषद में माँ विधान परिषद की नेता प्रतिपक्ष, लोक विधानसभा में हम खुद नेता प्रतिपक्ष, राज्यसभा के अंदर हमारी बहन, लोकसभा का चुनाव पूरा खानदान पूरा परिवार लड़ रहा हो जिस घर का, तो ये परिवारवाद है। परिवारवाद ये नहीं है कि कोई उचित उपयुक्त व्यक्ति राजनीति में आना चाहता है और उसमें क्षमता है तो उसको हम रोक दें, ये परिवारवाद नहीं। ऐसे तो कई लोग आएंगे, डॉक्टर का लड़का डॉक्टर बन जाता है, इंजीनियर का लड़का इंजीनियर बन जाता है, कई बार नेता का लड़का भी नेता बनता है। उनको उनको सोशल वर्क करने की समझ होती है, वो नेतृत्व तो संभालते हैं अपने पिता की। लेकिन हम अगर अपनी पार्टी बना लें और उसके अंदर अपने से योग्य व्यक्ति को पीछे रख करके उस पार्टी की कमान संभाल ले, पार्टी के अंदर लोकतंत्र न हो, लोकतांत्रिक प्रक्रिया न हो और पार्टी के लोगों की इच्छा के खिलाफ अपने ही घर के लोगों को हम बड़े-बड़े पदों पर आसीन कर दें, और हम अपने ही घर के लोगों को चुनाव लड़ाएं प्रथम वरीयता में, ये परिवारवाद है। आप खुद देखिए ना कि ऐसा परिवारवाद कहाँ कहाँ फैला हुआ है इस देश के अंदर, और वो परिवारवादी राजनीति करते हैं। हम लोग राष्ट्रवादी राजनीति करते हैं। हमारे लिए राष्ट्र प्रथम है, उनके लिए परिवार प्रथम है। तभी एक बहन सिंगापुर से आती है और चुनाव लड़ जाती है, वहाँ के कार्यकर्ताओं का गला घोंट कर चुनाव लड़ती है, जो पिछले पाँच वर्षों से वहाँ मेहनत कर रहा है कि चुनाव हमको लड़ना है, उसका गला घोंट कर चुनाव लड़ती है। ये परिवारवाद है, न कि ये परिवारवाद है कि कोई व्यक्ति लगातार राजनीति कर रहा हो और किसी का पुत्र होने के नाते अगर वो राजनीति में आज खड़ा है तो वो परिवारवाद कर रहा है, ऐसा ऐसा नहीं है। वो मेहनत करके राजनीति में चुनाव लड़ना चाहता है। आप सिंगापुर से सीधा आकर किसी का गला घोंट कर चुनाव लड़ना चाहती हैं, ये परिवारवाद है।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और बीजेपी विधायक जीवेश मिश्रा। तमाम सवालों का जवाब दिया, साथ ही साथ परिवारवाद को लेकर के जो चर्चाएं हो रही है कि मोदी कैबिनेट में परिवारवाद है, उस पर भी विपक्ष को अच्छे से समझा दिया। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।